दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते होंगे, आने वाले 21 दिसंबर को सिनेमाघरों में रिलीज होने जा रही है बॉलीवुड के किंग खान Shahrukh khan की फिल्म Dunki, जिसको लेकर फिलहाल फैंस के बीच में बहुत ज्यादा क्रेज देखने को मिल रहा है। क्योंकि कल तो कुछ लिमिटेड जगहों पर फिल्म की एडवांस बुकिंग चल रही थी, लेकिन आज पूरी तरह से फुल्ली फाइनली एडवांस बुकिंग शुरू हो चुकी है और फिल्म की एडवांस बुकिंग को ओवरसीज से तो अच्छा रिस्पॉन्स मिल ही रहा था, लेकिन इंडिया से भी ये दिखा दिया है कि भैया ये बॉलीवुड का किंग खान Shahrukh khan है, ये पीछे नहीं हटने वाला है। फिल्म की एडवांस बुकिंग ने सभी को चौंका दिया है। लेकिन दोस्तों, उसके ठीक एक दिन के बाद यानी कि 22 दिसंबर को सिनेमाघरों में सबसे बड़ा चैलेंज है Dunki के सामने अब तक का, Prabhas की Salaar. प्रशांत नील के डायरेक्शन में बनी इस फिल्म का इंतजार फैंस को बहुत ज्यादा था, सालों से था, और अब फाइनली जब इस फिल्म की Release Date बिल्कुल करीब है, फिल्म की एडवांस बुकिंग ताबड़तोड़ चल रही है। इसके साउथ में तो फिल्म को रिस्पांस मिलना ही है, ये तो आप जानते ही हैं, क्योंकि तेलुगु लैंग्वेज की मूवी है, तो तेलुगु में, मलयालम में, कन्नाडा में और इसके अलावा तमिल में ये फिल्म बहुत बड़ा तूफान मचाने वाली है। लेकिन दोस्तों, साथ ही साथ Prabhas की Prabhas का जो स्टारडम है वो बहुत बड़े सुपरस्टार है, नॉर्थ इंडिया में भी उनको बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है, तो हिंदी भाषा में भी ये फिल्म बहुत अच्छी कमाई करने वाली है। तो फिलहाल इस वीडियो में आपसे बात करूंगा Salaar फिल्म अभी तक अपने फर्स्ट डे के लिए यानी कि 22 दिसंबर के लिए अभी तक टोटल इंडिया के अंदर कितनी एडवांस कर चुकी है, ओवरसीज से फिल्म की कितनी एडवांस हो चुकी है, और Dunki की बात करेंगे ओवरसीज से फिल्म ने कितनी एडवांस कर ली है, इंडिया में कितनी कर ली है, फिल्मों का फर्स्ट डे पर कितना कितना कलेक्शन रहेगा। तो दोस्तों बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। लेकिन दोस्तों उससे पहले अगर आप Prabhas और Shahrukh khan को एक बेहतरीन अभिनेता मानते हैं तो इस वीडियो को दिल से लाइक करें और साथ ही साथ इस चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे Salaar की, जो कि प्रशांत नील के डायरेक्शन में बनी है, जिसको प्रोड्यूस किया है विजय ने। फिल्म में हमें जगपति बाबू और इसके अलावा श्रुति हसन और Prabhas अहम किरदारों में नजर आने वाले इस फिल्म में हमें। और यहाँ पे मैं बात करूंगा फिल्म के बजट की, तो अब तक का सबसे बड़ा बजट है फिल्म का, लगभग 400 करोड़ रुपए से ज्यादा के बजट में ये फिल्म बनी है। तो फिल्म को बॉक्स ऑफिस पर हिट और सुपर हिट होने के लिए बहुत बड़ी कमाई करनी है। बहुत बड़ी क्या, अब ये कितनी बड़ी कमाई करेगी ये तो शायद आप अंदाजा नहीं लगा सकते, क्योंकि जब ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर चलेगी तो पूरी दुनिया के अंदर ये फिल्म धमाल मचाने वाली है। फिलहाल अगर मैं अभी का क्रेज आपको बताऊं तो कुछ स्टेट्स की बात करूंगा मैं, क्योंकि अभी जो एडवांस बुकिंग की रिपोर्ट आई है वो बहुत ज़बरदस्त आई है, क्योंकि सुबह दस बजे ही फिल्म की एडवांस बुकिंग शुरू हुई है। क्योंकि कल जो एडवांस बुकिंग शुरू की गई थी वो कुछ लिमिटेड जगहों पर थी, मतलब सभी जगहों पर नहीं थी। लेकिन आज जब 10 बजे फिल्म की एडवांस बुकिंग खुली तो शायद आप यकीन नहीं करेंगे, फिल्म ने अभी तक ढाई करोड़ रुपए की एडवांस बुकिंग कर ली है। अगर मैं तेलुगु लैंग्वेज की बात करूं तो फिल्म ने डेढ़ करोड़ रुपए से ज्यादा की एडवांस कर ली है, मलयालम से 60 लाख रुपए की एडवांस कर ली है, तमिल और कन्नाडा से फिल्म ने लगभग पच्चीस लाख रुपए की एडवांस कर ली है। लेकिन हिंदी भाषा में अभी फिल्म को उतना रिस्पॉन्स नहीं मिला है। हिंदी भाषा में फिल्म ने लगभग 45 लाख रुपए से ज़्यादा की एडवांस कर ली है। तो कुल मिला के अभी तक Salaar फिल्म ने जो टोटल एडवांस की है, ये एक बजे तक की रिपोर्ट मैं आपको दे रहा हूं, फिल्म ने लगभग ढाई करोड़ रुपए की एडवांस कर लिए पूरे इंडिया से, सभी वर्जन में और सभी लैंग्वेजेस में। इसके अलावा अगर मैं आंध्र प्रदेश की बात करूं तो उतने ज़्यादा शोज़ नहीं है, लेकिन जितने भी शोज़ है सारे के सारे ऑलमोस्ट फुल है। फिल्म के पास नौ शोज़ है और नौ के नौ ऑलमोस्ट फुल है, एक भी सीट खाली नहीं है आंध्र प्रदेश में। और यहाँ पे अभी बहुत शो जो है वो बढ़ने वाले हैं दोस्तों। ये तो एक छोटी सी रिपोर्ट मैं आपको दे रहा हूँ क्योंकि अभी पाँच दिन फिल्म को रिलीज होने में बाकी है। धीरे धीरे टिकट बिकेंगे, धीरे धीरे शोज बढ़ेंगे, उसी तरह से ऑक्यूपेंसी भी इधर उधर होगी। लेकिन फिलहाल मैं बिहार की बात करूं तो बिहार में भी अभी उतने ज़्यादा शोज नहीं है, आ, सात शोज है बिहार में और ऑक्यूपेंसी अभी जीरो है यहाँ पे। छत्तीसगढ़ में तीन परसेंट की ऑक्यूपेंसी है, फिल्म के पास पंद्रह शोज है। गोवा में जीरो परसेंट की ऑक्यूपेंसी, फिल्म के पास तेरह शोज है। गुजरात के अंदर पांच परसेंट की ऑक्यूपेंसी है, फिल्म के पास एक सौ साठ शोज है। झारखंड में चार परसेंट की ऑक्यूपेंसी है, फिल्म के पास चौदह शोज है। कर्नाटका में इकतीस परसेंट से ज्यादा की ऑक्यूपेंसी, फिल्म के पास तीन सौ बीस शोज है। केरला के अंदर बारह परसेंट से ज्यादा की ऑक्यूपेंसी हो चुकी है, फिल्म के पास सात सौ चालीस शोज है। मध्य प्रदेश में दो परसेंट की ऑक्यूपेंसी, फिल्म के पास चालीस शोज है। महाराष्ट्र में तीन परसेंट से ज्यादा की ऑक्यूपेंसी, फिल्म के पास दो सौ पैंसठ शोज है। इसके अलावा पंजाब, राजस्थान, त्रिपुरा, उत्तर प्रदेश, वेस्ट बंगाल, हर जगह से अच्छी रिपोर्ट आ रही है। अगर दिल्ली एनसीआर की मैं बात करूं तो यहां पे पांच परसेंट की ऑक्यूपेंसी है फिलहाल और फिल्म के पास एक सौ पच्चीस शोज है। तो फिलहाल ढाई करोड़ रुपए की फिल्म Salaar Advance Booking कर चुकी है। ओवरसीज की अगर मैं बात करूं तो ओवरसीज से जो रिपोर्ट आ रही है 16 करोड़ रुपए की एडवांस बुकिंग फिलहाल ये ओवरसीज से कर चुकी है, क्योंकि ओवरसीज के अंदर काफी दिनों से एडवांस बुकिंग चल रही थी फिल्म Salaar की। फिलहाल अगर मैं बात करूं फिल्म के first day box office collection की तो दोस्तों अभी तो मैं एग्जैक्ट प्रिडिक्शन अपना नहीं दूंगा कि हाँ भाई उतनी कमाई करेगी, क्योंकि सामने Dunki भी है। लेकिन फिलहाल मैं कहूंगा कम से कम जहां तक मेरा मानना है कम से कम कम से कम तीन सौ करोड़ रुपए का बिजनेस अपने पहले दिन ये फिल्म करने में कामयाब रहेगी, क्योंकि फिल्म को लेके बहुत ज्यादा क्रेज हमें देखने को मिल रहा है। तो अपने फर्स्ट डे पर बाईस दिसंबर को जब ये फिल्म रिलीज होगी तो वर्ल्ड वाइड में तीन सौ करोड़ रुपए की ओपनिंग ये फिल्म ले सकती है। लेकिन दोस्तों फिलहाल बात करेंगे हम Shahrukh khan की फिल्म Dunki की। तो दोस्तों अगर बात करें फिल्म Dunki की तो ये भी एक बड़े सुपरस्टार बॉलीवुड के किंग खान Shahrukh khan की फिल्म है। इसके अलावा फिल्म के डायरेक्टर भी बहुत बड़े हैं राजकुमार ईरानी, जिन्होंने पीके, मुन्ना भाई एमबीबीएस, इसके अलावा बहुत सारी ऐसी सुपरहिट फिल्में, ब्लॉकबस्टर फिल्में दी है जो कभी भी आज तक इनकी बॉक्स ऑफिस पर फिल्में पिटी नहीं है। संजू भी एक बड़ी ब्लॉकबस्टर थी इनके डायरेक्शन में बनने वाली फिल्म। अगर मैं बात करूं Dunki की तो Dunki को लेकर फिलहाल बहुत ज्यादा क्रेज हमें देखने को मिल रहा है, क्योंकि दोस्तों कल लिमिटेड जगहों पर एडवांस बुकिंग खुली थी और आज जब फुल्ली फाइनली फिल्म की एडवांस बुकिंग शुरू हो चुकी है तो फिल्म की एडवांस बुकिंग को शानदार रिस्पॉन्स मिल रहा है। अगर मैं फिलहाल ओवरसीज की बात करूं तो दोस्तों Dunki फिल्म की जो ओवरसीज से एडवांस बुकिंग हो चुकी है सिर्फ तीन दिनों के अंदर आठ करोड़ रुपए का आंकड़ा ये फिल्म पार कर चुकी है। अगर मैं यूके और यूएसए को छोड़ दूं बाकी सभी कंट्रीज में, ऑस्ट्रेलिया हो या न्यूजीलैंड हो, फ्रांस हो, कनाडा हो, गल्फ हो, कहीं पर भी हो, Salaar फिल्म से मीलों आगे चल रही है फिल्म Dunki. लेकिन फिलहाल बात करूंगा मैं इंडिया की एडवांस बुकिंग की, क्योंकि इंडिया की एडवांस बुकिंग पर सभी की नजरें रहेगी कि Dunki Salaar से कितना पीछे है, कितना आगे। देखो फर्स्ट डे जो रहेगा Dunki का वो बिल्कुल पूरी तरह से साफ और सुथरा रहेगा, क्योंकि यहाँ पे रास्ते में कोई भी नहीं है। क्योंकि जो Dunki की Release Date है वो एक दिन पहले है, यानी कि 21 दिसंबर को ये फिल्म सिनेमाघरों में रिलीज हो रही है और Salaar जो है वो 22 दिसंबर को होगी। तो आप मान सकते हैं कि Dunki फिल्म की जो ओपनिंग होने वाली है ना, वो तो बहुत बड़ी और बहुत शानदार होने वाली है। लेकिन उसके बाद देखना बनता है कि भाई उसके बाद क्या होगा जब Salaar फिल्म बॉक्स ऑफिस पर रिलीज हो जाएगी। तो फिलहाल अगर मैं Dunki की इंडिया की एडवांस बुकिंग की बात करूं तो दोस्तों दिल्ली एनसीआर के अंदर पाँच परसेंट की ऑक्यूपेंसी हो चुकी है। फिल्म के पास चार सौ पिचानवे शोज हो चुके हैं दिल्ली एनसीआर में। अभी आप ये देखिए, कुछ लिमिटेड जगहों पर कल एडवांस बुकिंग थी, जबकि दिल्ली एनसीआर में कोई भी टिकट कल नहीं बिका था। आज 10 बजे फिल्म की एडवांस बुकिंग शुरू हुई है और दिल्ली एनसीआर में चार सौ पिचानवे शोज हो चुके हैं फिल्म के पास। मुंबई के अंदर 425 शोज है, पुणे के अंदर पाँच परसेंट की ऑक्यूपेंसी फिल्म के पास एक सौ पैंसठ शोज है, बेंगलुरु के अंदर सत्रह परसेंट से ज़्यादा की ऑक्यूपेंसी फिल्म के पास सोलह शोज है, हैदराबाद के अंदर फिल्म की जो ऑक्यूपेंसी है वो पैंतीस परसेंट की है और फिल्म के पास पच्चीस शोज है, कोलकाता में सत्रह परसेंट से ज़्यादा की ऑक्यूपेंसी फिल्म के पास दो सौ दस शोज है, अहमदाबाद में तीन परसेंट की ऑक्यूपेंसी फिल्म के पास एक सौ पैंसठ शोज है। तो कुल मिला के अभी तक फिल्म Dunki ने जो अभी तक टोटल एडवांस कर लिए, अगर मैं उसकी बात करूं तो ये आंकड़ा Salaar से भी आगे चल रहा है। जहां Salaar फिल्म ने अभी तक एक बजे तक की रिपोर्ट मैं आपको दे रहा हूं, तो Salaar फिल्म ने ढाई करोड़ रुपए की एडवांस बुकिंग की है। लेकिन यहां पे अगर मैं Dunki की बात करूं तो यह आंकड़ा Salaar से कई गुना ज्यादा आगे है, क्योंकि यहां पे दो करोड़ नब्बे लाख रुपए की फिल्म एडवांस कर चुकी है। तो Salaar से अगर मैं इंडिया की एडवांस बुकिंग की बात करूं तो Salaar से Dunki आगे चल रही है। तो यहां पे Dunki फिल्म अपने फर्स्ट डे पर इक्कीस दिसंबर को जब ये फिल्म रिलीज होगी तो मुझे लगता है कि कम से कम वर्ल्ड वाइड में ये फिल्म डेढ़ सौ करोड़ रुपए की ओपनिंग लेती हुई हमें नजर आएगी। लेकिन दोस्तों यहां पे आपको क्या लगता है और आप किस फिल्म का सबसे ज्यादा इंतजार कर रहे हो, Salaar का या Dunki का, तो कमेंट में जरूर बताइएगा आप अपनी राय।